एक्सेल के दूसरे चैप्टर में आपका स्वागत है। बेसिक चीज़ समझा रहा हूँ जो कि नए बंदे को बिल्कुल आराम से समझ में आ जाए। मैं ऐसे, मैंने इस चैप्टर को ऐसे डिजाइन किया है कि एक नया बंदा इसको बिल्कुल भी कुछ नहीं आता हो वो समझ सके। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कंट्रोल डब्लू, जैसा कि मैं यहाँ आप देख पा रहे हैं कंट्रोल डब्लू, तो कंट्रोल डब्लू से क्या होता है, ये क्लोज हो जाता है, या फिर यहाँ से भी क्लोज कर सकते हैं आप। ये ऊपर लाल है, इस पर क्लिक करते ही क्लोज हो जाता है। मैं दूसरा वाला खोल के क्लोज करके दिखाता हूँ। मैंने ये यहाँ से क्लोज कर दिया, यहाँ से क्लोज हो जाता है। और अल्ट स्पेस से क्या होता है, ऑप्शन आ जाते हैं, ये तीन जो ऑप्शन है ऊपर। अगर हम अल्ट स्पेस दबाते हैं तो मैं दिखाता हूँ दबा के, अल्ट स्पेस कीबोर्ड का शॉर्टकट है, यहाँ देख सकते हैं कोने में कि रिस्टोर, मिनिमाइज, क्लोज, इससे भी क्लोज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करते ही एक्सेल फाइल बंद हो जाएगा। ठीक है, और कंट्रोल एन से क्या होता है, कंट्रोल एन से नई शीट आ जाती है। जैसे ये शीट है, मैंने कंट्रोल एन दबाया है और ये नई शीट आ गई है। तो नई शीट लेनी है तो कंट्रोल दबाएंगे और कंट्रोल डब्लू, मैं अभी कंट्रोल डब्लू दबा रहा हूँ, इससे क्या होगा कि बंद हो जाएगा। जो शीट मैंने अभी नया ओपन किया, कंट्रोल डब्लू से बंद हो गया। ठीक है, सेव, इसको सेव कैसे करते हैं, सेव करने के बाद आसान तरीका, एक तो यहाँ पर है ऑप्शन कोने में, अगर यहाँ पर क्लिक कर देंगे ये दिख रहा है, कंट्रोल एस भी कर सकते हैं। कुछ भी आपने लिख दिया है अगर बंद कर देंगे तो ये सेव नहीं होगा, बल्कि पूछेगा क्या इसको सेव करना चाहते हो, तो अगर यस कर देंगे तो सेव हो जाएगा। मैं करके दिखा देता हूँ, ये पूछ रहा है ना, अगर आप सेव करना चाहते यस करिए तो ये दो मैंने दो आई लिखे ये सेव हो जाएगा, अन्यथा ये नहीं होगा। तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। तो सेव करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, इस यहाँ से सेव हो जाएगा, पहला तरीका। दूसरा तरीका है वही कंट्रोल एस, जो कि यहाँ दिखा रहा है कोने पे, देखिए जब मैं कर ये दिखा हुआ है कि कंट्रोल एस दबाइए तो भी सेव हो जाएगा। दो तरीका। तीसरा तरीका है फाइल में जाइए और यहाँ से भी सेव कर सकते हैं, ये ऑप्शन दिख रहा होगा। तो तीन तरीके हैं सेव करने का। क्लोज करने से पहले जरूर सेव का बटन दबाना जरूरी होता है, नहीं तो जो भी आपने डेटा बनाया है वो डिलीट हो जाएगा, अगली बार वो आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, तो इसमें मैंने सिर्फ इतना ही सिखाया कि ओपन न्यू बुक कैसे खोलते हैं, कंट्रोल एन करके, कंट्रोल एन करके नया वर्कबुक खोल सकते हैं। दूसरा है क्लोज कैसे करते हैं, कंट्रोल डब्लू करके शॉर्ट की है क्लोज कर सकते हैं, चाहे आप यहाँ से क्लोज कर लीजिए। और थर्ड है सेव कैसे करते हैं, कंट्रोल एस से सेव कर सकते हैं या यहाँ जाकर सेव कर सकते हैं। आई होप को ये चैप्टर आपको अच्छा लगा होगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बाकी मैं नेक्स्ट चैप्टर लाता रहूँगा। अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे, जैसे ही नेक्स्ट चैप्टर आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में।